नमस्कार, सलाम, मैं हूँ राम किंकर सिंह। दिल्ली तक की खास पेशकश में आपका स्वागत है। नवीन शाहदरा इलाके में इस वक्त मैं मौजूद हूँ और मेरे ठीक बैकग्राउंड में दिल्ली बीजेपी की प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग है। जो पिछली प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग हुई थी वो नवंबर में हुई थी, अब काफ़ी वक्त के बाद ये हुई है। लेकिन ये पहली ऐसी प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग है जब उनके दो पदाधिकारी यानी राष्ट्रीय प्रवक्ता नूपुर शर्मा बीजेपी से जो है सस्पेंड कर दी गई हैं और साथ ही साथ मीडिया सह प्रमुख दिल्ली बीजेपी नवीन कुमार निष्कासित कर दिए गए हैं। और अगर उनके साथ या उनके पोस्ट पर कोई विवाद नहीं होता तो आज प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में वो सभी होते। लेकिन खबर ये नहीं है। खबर ये है कि इस प्रदेश कार्यकारिणी में जब अंदर की तरफ जब आप जाएंगे तो मीडिया को तो वहाँ पर नहीं जाने दिया जा रहा है, लेकिन अंदर की तरफ जब आप जाएंगे तो मुख्य मंच पर जो पोस्टर है वो पोस्टर आपको कुछ उस कलर में दिखाई देंगे जैसा मेरे बैकग्राउंड में आपको पोस्टर्स दिखाई दे रहे हैं। यानी भगवा कलर की जगह पर अब सफेद और नीले कलर ने ले लिया है। तो सवाल यही है कि अब तक जो है भगवा कलर होता था, आखिर ये नीला कलर क्यों हुआ? और इसका जवाब जानने के लिए मैंने दो लोगों से बात की। सबसे पहले बात की मनोज तिवारी से। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि देखिए, अगर आप कमल का फूल देखेंगे तो उसमें नीले रंग का इस्तेमाल हुआ है, तो हम तो वो पार्टी हैं जो कि नीले रंग का अक्सर इस्तेमाल करते हैं, वो कुछ नया नहीं है। और सफ़ेद कलर का भी इस्तेमाल होता रहा है, ये कुछ नया नहीं है। लेकिन दूसरे प्रवक्ताओं से जब मैंने बात की, आदित्य झा प्रवक्ता बीजेपी, जब उनसे बात की तो उनका ये कहना है सबका साथ सबका विकास। लेकिन अगर इन दोनों बातों पर यकीन कर लें तो अंदाजा लगाइए कि 2014 में जब सरकार बनी थी तब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह नारा दिया था, सबका साथ सबका विकास। अब 8 साल हो गए तो फिर ये नए बदलाव के जरिए सबका साथ या सबका विकास की जो बात कही जा रही है वो क्यों कही जा रही है? सवाल यही उठता है। दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता से जब इस बाबत सवाल पूछा गया तो उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि दरअसल इंद्रधनुषी रंग का इस्तेमाल हुआ है, यानी हम सभी रंगों का इस्तेमाल करते हैं, सप्तरंगी पार्टी हैं हम, और यही वजह है कि हमने इनका इस्तेमाल किया है। यानी सीधे सीधे जवाब देने से सभी बचते रहे। लेकिन जो पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं, वो ये मानते हैं कि इसके जरिए बीजेपी अपनी ओवरहॉलिंग कर रही है, अपनी इमेज को बचाने की कोशिश कर रही है, अपना जो डैमेज कंट्रोल अब तक हुआ है यहाँ से लेकर अरब और खाड़ी देशों में, उसको बदलने की कोशिश कर रही है। और यही वजह है कि किसी एक खास रंग का इस्तेमाल न करके जो है ऐसे रंग का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसे ये संकेत जाए, ये संदेश जाए कि सबका साथ सबका विकास। यानी इस प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग में सबसे पहले तो रंगों का बदलाव दिखा और दूसरा, जैसे ही ये भाषण शुरू हुआ, आदेश गुप्ता बिफर पड़े और प्रदेश कार्यकारिणी की तरफ से उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जिस तरह से सत्येंद्र जैन इस वक्त ईडी की गिरफ्त में है, अरविंद केजरीवाल को उन्हें तत्काल बर्खास्त कर देना चाहिए। प्रदेश कार्यकारिणी में एक स्वर से इस बाबत ये मुद्दा उठा और साथ ही साथ एक जो सबसे बड़ा जो है कोशिश की गई आदेश गुप्ता की तरफ से कि कार्यकर्ताओं को और वहां पर मौजूद तमाम नेताओं को एक संदेश देने की कि राजेंद्र नगर विधानसभा का उपचुनाव जो कि 23 जून को है, वहां पर ऐसा नहीं है कि अगर बीजेपी एक सीट जीतती है तो उससे आम आदमी पार्टी की सरकार गिर जाएगी या फिर ऐसा कुछ बड़ा होने जा रहा है। उपचुनाव में नतीजे दरअसल ये साबित करेंगे कि आम आदमी पार्टी की अगर बीजेपी के पक्ष में गया ये पूरा मौका, ये पूरा चुनाव, तो जैसा बीजेपी के आदेश गुप्ता ने कहा कि तब ये संदेश जाएगा कि बीजेपी आ रही है दिल्ली में और अरविंद केजरीवाल जा रहे हैं, यानी इसे अरविंद केजरीवाल की वापसी के तौर पर और साथ ही साथ अलोकप्रियता के तौर पर और साथ ही साथ बीजेपी की वापसी के तौर पर लिया जा रहा है। और प्रदेश कार्यकारिणी मीटिंग, दरअसल राष्ट्रीय कार्यकारिणी मीटिंग के बाद प्रदेश कार्यकारिणी मीटिंग तकरीबन दो से तीन महीने में होती है और वहां पर आने वाले दिनों में किस तरह का एजेंडा होता है, पार्टी की तरफ से किस तरह की चीज़ें की जाती हैं, ये साफ तौर पर दिखाई देता है। और, और माफ़ी चाहेंगे, दरअसल एक शख्स यहाँ से निकल चुके हैं तो माफ़ी चाहेंगे, लेकिन ख़ास बात यही है कि जिस तरह से ये चीज़ें हुई हैं वो साफ दिखाता है कि आने वाले वक्त में लगातार हमलावर होगी। तो सचिन के साथ पूरी दिल्ली तक की टीम को दीजिए इजाज़त, फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक बने रहिए दिल्ली तक के साथ। अगर आपको ये वीडियो ठीक लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ ये कोशिश कीजिएगा कि औरों को आप शेयर कर सकें। नमस्कार।